जी हाँ दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे radiopharmaceuticals के बारे में और साथ ही साथ इसमें एग्जाम्स में पूछे जाने वाले टॉपिक्स को डिस्कस करेंगे। पूरा यूनिट भी देखेंगे और साथ ही साथ एग्जाम में पूछे जाने वाले टॉपिक्स भी कवर करेंगे। तो वीडियो के लास्ट तक बने रहें। उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको बहुत फ़ायदा पहुंचाने वाली है। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज की इस वीडियो में हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं?
Pharmaceutical.
ठीक है, radiopharmaceuticals के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस यहाँ पे हम देखेंगे। ठीक है, जिसको भी जो भी डाउट आएगा पूछ सकता है। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है कि वीडियो चल रहा है तो नहीं पूछेंगे, ऐसा कोई बात नहीं है। आप लोग के लिए ही बना रहे हैं कि बाद में आप लोग को कोई दिक्कत हो तो आप लोग आसानी से ढूंढ सकते हैं। ठीक है, तो चलिए radiopharmaceutical सबसे पहले डिफिनेशन देखते हैं कि radiopharmaceuticals होता क्या है। ठीक है, सबसे पहले हम इंट्रोडक्शन जानेंगे कि ये होता क्या है। तो इसमें radiopharmaceuticals में बेसिकली क्या होता है, दो वर्ड से मिलके बना हुआ है। ठीक है, रेडियो न्यूक्लियोटाइड और जैसे कि यहाँ पर radiopharmaceuticals है, इसमें दो वर्ड मिला हुआ है। सबसे पहले क्या मिला है, रेडियो न्यूक्लियाइड, और दूसरा क्या है, ये जो फार्मास्यूटिकल है, इस फार्मास्यूटिकल वर्ड है। ठीक है, तो यहाँ पे फार्मास्यूटिकल क्लियर है। तो दो वर्ड से मिलकर के बना हुआ है। रेडियो न्यूक्लियर जो जो रेडियो न्यूक्लाइड है, इस कैसे चीज को बोलते हैं, पहले चीज समझेंगे। ठीक है, कोई भी एटम्स जो होता है, एलिमेंट जो होता है, वो क्या होता है, जैसे कि ऐसा एलिमेंट जो कि अनस्टेबल हो, क्या है, अनस्टेबल, यानी वो स्टेबिलिटी को अचीव करने के लिए अपने मास को क्या करेगा, लॉस करेगा। ठीक है, तो वो हमेशा क्या करेगा, radiation को इमिट्स करेगा। तो ऐसा एलिमेंट जो हमेशा अपने radiation को इमिट्स करता है to to achieve a stable stable form, समझ में आ रहा है, अपने एक स्टेबल फॉर्म को अचीव करने के लिए क्या करता है, हमेशा radiation को इमिट करता है in the form of alpha beta particles. ठीक है, alpha beta gamma पार्टिकल जो भी है, तो उसके बीच में अगर जो भी, तो ये alpha beta और gamma पार्टिकल्स जैसे क्या होता है, radiation को वो इमिट्स करता है, उसी चीज को क्या बोलते हैं हम लोग, radioactive सब्सटेंस। क्लियर है, उसी से बना हुआ है रेडियो न्यूक्लियोटाइड, रेडियो न्यूक्लियाइड। ठीक है, रेडियो न्यूक्लाइड समझ में आया? अब pharmaceuticals हमारे वर्ड हमारे फार्मेसी से रिलेटेड है, तो जो हम लोग ऐसा सब्सटेंस जो कि फार्मेसी में हम लोग इस्तेमाल करते हैं, ऐसा radioactive सब्सटेंस जो कि फार्मेसी में इस्तेमाल करेंगे उसे क्या बोल देंगे, radiopharmaceuticals. अब जब इसको हम इस्तेमाल करेंगे तो साथ ही साथ इसका हैंडलिंग, इसका मतलब कि कैसे उसको हैंडल करते हैं, इसका Storage Conditions, ये सारा चीज़ हम लोग को पढ़ना है। और आपको जब 10 नंबर के सवाल पूछे जाते हैं उसमें ये मैक्सिमम बार पूछे गए हैं कि इसका Storage Conditions क्या है, इसका प्रिकॉशन क्या है, कि जब इसका हम इस्तेमाल करते हैं लेबोरेटरी में या फिर कहाँ कहीं पर भी, तो उस समय क्या-क्या प्रिकॉशन हम लोग को बरतना है, ठीक है। तो सारा चीज़ हम एक एक करके देखेंगे, ठीक है। तो ये चीज़ क्लियर है, radiopharmaceutical डेफिनेशन से क्लियर है। अब देखिए, the term radiopharmaceuticals means that the radioactive substance used in pharmaceutical lab for the diagnosis of various disease. इसका मतलब ये हुआ कि जो भी डिजीज है उसको इस्तेमाल करने के लिए radioactive सब्सटेंस का हम लोग इस्तेमाल कर रहे हैं, उसी, उसी चीज को हम लोग कहाँ स्टडी करेंगे, radiopharmaceuticals में। क्लियर है। अब देखिए आगे बढ़ते हैं, radioactivity अभी बताया है किसे कहते हैं radioactivity.
जो रेज निकले।
हाँ देखिए यहाँ पर radioactivity is the phenomena of the spontaneous disintegration of unstable atomic nuclei to atomic nuclei to form a more energetically stable atom nuclei. इसका मतलब यही हुआ कि कोई एक एटम है, उसका जो भी जैसे कि नहीं होता है कि ये क्या है, जैसे कि इसको रखे अनस्टेबल है, गिर गया, ठीक है। तो कोई भी सब्सटेंस अनस्टेबल होता है तो वो अपने स्टेबिलिटी को अचीव करने के लिए क्या करता है, एक पोजीशन को ढूंढता है। अब जैसे कि ईटा है, आपने उसको ले करके छत पर रख दिया तो उसमें क्या हो गया, एनर्जी स्टोर हो गया, ठीक है। छत पर ले गए तो कौन सा एनर्जी लगा वहां पे, पोटेंशियल एनर्जी, ठीक है। ऊंचाई पे चला गया ना, अब इसको छोड़ेंगे तो कहाँ जाएगा, तो ये ऊंचाई पे है तो क्या स्टेबल है क्या अनस्टेबल है, स्टेबिलिटी कहाँ उसको मिलेगा, समझ में आ रहा है। तो वही चीज, कोई भी सब्सटेंस ऐसा है कि जो अपने स्टेबिलिटी को गेन करने के लिए वो कुछ भी कर सकता है, ठीक है। ये मास अपने क्या करता है, मास के फॉर्म में, यानी अपने मास को घटाता है। जैसे कि इसका वजन मान के चलिए 109 है, ठीक है, तो ये जब alpha पार्टिकल रेडिएट करेगा तो इसका चार्ज जो है घट जाएगा, समझ में आ रहा है। Alpha पार्टिकल बेसिकली क्या होता है, चार उसका क्या होता है, ग्राम जो भी होता है, चार A M U, A M U का मतलब एटॉमिक मास यूनिट, क्लियर है। तो atomic mass unit is the unit of measurement, measurement of क्या, ग्राम ऑफ, ए, क्या, जो भी हम लोग एटम का वजन नापते हैं वो किसमें नापते हैं, ए एम यू में नापते हैं, क्लियर है। उसको यू भी लिख सकते हैं या फिर ए एम यू भी लिख सकते हैं, ठीक है, क्लियर है। अब देखिए यहाँ पे समझिएगा, ए, ये पॉइंट क्लियर है कि वो अपने स्टेबिलिटी को क्यों गेन करता है, क्यों गेन करता है अपने स्टेबिलिटी को, वहां ठीक है, अनस्टेबल से स्टेबल फॉर्म में जाने के लिए, ठीक है। वही सारी बातें यहाँ पर लिखी हुई है। The nucleotide which is not radioactive in nature is degraded as a stable. To be stable nucleotide may be possess appropriate energy. जब स्टेबल हो जाएगा तो वो एक अप्रोप्रिएट एनर्जी को प्रोड्यूस करेगा। अनस्टेबल रहेगा तो जाहिर सी बात है वो स्टेबिलिटी को गेन करने के लिए बहुत सारा एनर्जी को भी लॉस करेगा। क्लियर है? देखिए आगे अब हम लोग पढ़ते हैं alpha beta gamma radiation जो होता है, होता है वो क्या होता है, ठीक है। अभी आपको हम बताएं कि alpha पार्टिकल्स क्या होता है, हीलियम, हीलियम एटम होता है। हीलियम का एटॉमिक मास कितना होता है? एटॉमिक मास चार, चार का मतलब four A M U, A M U का मतलब क्लियर है, समझ में आ रहा है। देखिए alpha पार्टिकल्स के बारे में कुछ हम लोग प्रॉपर्टीज देखेंगे। लिखा हुआ है these rays of particles have low penetrating power. इस सबको हम लोग alpha beta gamma पढ़ लेंगे लोग तीनों को, तो तीनों को एक पास कंपेयर भी करके देखेंगे, ठीक है, कि तीनों को जैसे कि बोल रहा है कि alpha पार्टिकल्स के पास क्या है, लो पेनिट्रेटिंग पावर, हमारे टिश्यू को छेद करके पार नहीं हो पाता। तो ये समझ में आया, पेनिट्रेट का मतलब क्या होता है, छेद करना। क्लियर है। तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि alpha पार्टिकल के पास से लो पेनिट्रेटिंग पावर है। अगर आपसे बोल देंगे आपके पास ताकत कम है तो किसी से कंपेयर कर रहे तब तो बता रहे हैं, बिना कंपेयर किए तो नहीं बता सकते हैं। आपके पास ताकत है लेकिन कम है कि ज्यादा है वो कब बताएंगे हम, जब हम किसी से कंपेयर करेंगे। तो यहाँ पर कंपेयर करेंगे तब जाकर के यहाँ पर क्या है, लो पेनिट्रेटिंग पावर बताए हैं। क्लियर है। अब देखिए alpha पार्टिकल्स अभी बताया आपको कि ये हीलियम का होता है, ठीक है। तो हीलियम के पास प्लस टू का क्या होता है, ठीक है। तो यहाँ पे लिखा हुआ है they have the positive charge and can be detected by a strong magnetic field. इसके पास क्या होता है, पॉजिटिव चार्ज होता है और स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड से इसको क्या कर सकते हैं, डिटेक्ट कर सकते हैं। क्लियर है। अब देखिए कौन सा कितना पॉजिटिव चार्ज कैरी करता है, दो बता दिया। इसके बाद चार एटॉमिक मास यूनिट होता है, ये भी बता दिया। Heavy metals have capacity to emit such as to rays. जो भी हेवी मेटल्स होते हैं जिनका वजन ज्यादा होता है, हेवी मेटल्स का मतलब क्या हुआ, जिसका वजन ज्यादा होता है, वो इस तरह का रेज को क्या करते हैं, इमिट करते हैं, अपने आप से क्या करेंगे, बाहर निकालेंगे। Alpha, alpha पार्टिकल्स के फॉर्म में क्या करेंगे, बाहर निकालेंगे। जब alpha पार्टिकल्स के फॉर्म में बाहर निकालेंगे तो एक alpha पार्टिकल्स निकाला तो कितना मास कम हो जाएगा उसका। क्लियर है, नहीं समझ में आ रहा?
आ गए।
अब देखिए all alpha particles are having the same energy. ऐसा नहीं है कि alpha पार्टिकल दूसरा एटम निकाल रहा है और एक दूसरा एटम निकाल रहा है तो दोनों alpha पार्टिकल जो है अलग अलग मास का होगा, ऐसा नहीं है। दोनों का मास भी सेम रहेगा और दोनों का प्रॉपर्टी भी समझ में आ रहा है। अब देखिए यहाँ पर the penetrating power of the alpha rays is less as compare to other emission. अभी बताया ना इसका जो है, ए, साथ ही साथ देखिए यहाँ पर लिखा पेनेट्रेटिंग पावर लिखा हुआ था, पेनेट्रेटिंग पावर लिखा हुआ है यहाँ पे, ठीक है। Penetrating power of alpha rays is less, क्या होता है, कम होता है। पेनेट्रेटिंग पावर भी कम होता है और पेनेट्रेटिंग, ए, लिखा हुआ है ना, the penetrating, the penetrating power of alpha rays is less as compare to other emission. Other emission का मतलब beta और gamma के बारे में बात किया जा रहा है यहाँ पे, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर ए, एक एग्जांपल देकर के बताया गया है कि जैसे कि यहाँ पर आर ए एक एटॉमिक एटम है, इसमें इसका एटॉमिक नंबर कितना है 88 और इसका जो है मास नंबर कितना है 226। अगर ये alpha पार्टिकल्स को इमिट करता है यानी बाहर की तरफ निकालता है, तो अभी हमने बताया कि ये जो मान के चलिए यहाँ पर आर ए के जगह पर एक्स हो जाता, कुछ भी हो जाता, तो जाहिर सी बात है यहाँ पर जो alpha जो एटम आएगा उसका क्या हो जाएगा, 88 से मास घट जाएगा कि नहीं घटेगा, क्योंकि एक alpha पार्टिकल घटेगा तो दो एटॉमिक नंबर घटेगा और चार मास नंबर घटेगा, तो इसका चार मास नंबर घटाएँगे तो कितना हो जाएगा 222 और इस एटॉमिक नंबर कितना हो जाएगा 86। और अब हमको फाइंड आउट करना है कि 86 पे कौन है, ठीक है। अगर आपको जनरल एग्जांपल देना है तो जनरल एग्जांपल ऐसे दे सकते हैं कि हम मान लिया हमने एक्स एक एटम ले लिया जिसका एटॉमिक नंबर कितना है 88, ठीक है, और इसका मास नंबर कितना है 226। अब इसमें से एक alpha पार्टिकल को हमने इमिट कर दिया, तो alpha पार्टिकल्स को पहले हम साइड में बना लेते हैं, ठीक है। Alpha पार्टिकल बेसिकली क्या होता है, हीलियम। आप alpha भी लिख सकते हैं, हीलियम भी लिख सकते हैं। Alpha का क्या होता है ऐसे, ठीक है। नीचे कितना लिखेंगे, ऊपर कितना लिखेंगे, और यहाँ पर एक्स से मान के चलिए कुछ एटम दूसरा बना, वो क्या हो गया, वाई लिख दिया, ठीक है। अब यहाँ पर क्या किया हम लोग 88 में से 2 माइनस करेंगे और 226 में से 4 माइनस करेंगे, जो हमारा आएगा वो यहाँ पर रिजल्टेंट मास होगा और यहाँ पर रिजल्टेंट एटॉमिक नंबर होगा। क्लियर है? एग्जाम में ऐसे बना सकते हैं आप लोग, अपने मन से कुछ भी एग्जाम्पल ले सकते हैं, ठीक है। देखिए इसमें क्या है कि हमने क्या लिया कि ये हमारा क्या है, कोई एक एटम है, उस एटम का क्या है, ये एटॉमिक नंबर और एटॉमिक मास। अगर एक alpha पार्टिकल को वो इमिट करता है तो एक alpha पार्टिकल इमिट करने का मतलब क्या हो जाएगा, दो एटॉमिक नंबर घटेगा और चार क्लियर है, समझ में आया? वही चीज यहाँ पर डिस्कस किया गया, ठीक है। अब देखिए beta रेज, beta रेज क्या होता है? तो देखिए यहाँ पे beta रेज दो तरह का होता है, कौन कौन सा? इलेक्ट्रिकली पॉजिटिव और इलेक्ट्रिकली निगेटिव। जो पॉजिटिव होता है उसे क्या बोलते हैं? पॉजिट्रॉन, और जो निगेटिव होता है उसे क्या बोलते हैं? निगेट्रॉन्स। जो पॉजिटिव होता है उसे क्या बोलेंगे, और जो निगेटिव होगा उसे क्या बोलेंगे? क्लियर है? चीजों को समझ समझ के बस आगे बढ़ते चलना है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर, अ, अब हमने पेनेट्रेटिंग पावर के बारे में देखा था alpha, alpha पार्टिकल्स का, वो उसका पेनेट्रेटिंग पावर क्या था, ठीक है। तो यहाँ पे लिखा हुआ है they have greater penetrating power than that of alpha rays. Alpha rays से ज्यादा है पेनेट्रेटिंग पावर, क्या है? Alpha रेज से। क्लियर है। Beta particles have negligible mass, इसके पास मास क्या होता है?
Negative.
नेग्लिजिबल, जीरो नहीं होता है, नेग्लिजिबल। इलेक्ट्रॉन का मास कितना होता है? इलेक्ट्रॉन का मास कितना होता है?
Nine.
One point nine.
One point.
Ten point ten point
नहीं नहीं नहीं, इलेक्ट्रॉन का मास zero point zero zero something होता है, ठीक है, फाइव फोर ऐसे कुछ होता है।
वो हमें
तो वो इतना माइन्यूट होता है इलेक्ट्रॉन का मास, उसको हम लोग क्या मान लिए? नेग्लिजिबल। जब भी हम लोग एटॉमिक मास कैलकुलेट करते हैं किसी भी एटम का, तो उसमें हम लोग न्यूट्रॉन और प्रोटॉन का मास को क्या कर देते हैं? ऐड कर देते हैं। जितना नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स होता है, जितना नंबर ऑफ प्रोटॉन्स होता है, दोनों को ऐड कर देते हैं तो क्या मिल जाता है हमको? Atomic mass.
Atomic mass.
एटॉमिक मास का फॉर्मूला पता है कि नहीं पता? एटॉमिक मास हम लोग वैसे कैलकुलेट कर देते हैं, लेकिन यहाँ पे इलेक्ट्रॉन का भी कुछ ना कुछ मास होता है, लेकिन वो क्या होता है? नेग्लिजिबल। समझ में आ रहा है? उसी तरह यहाँ पर भी beta पार्टिकल्स के बारे में क्या लिखा हुआ है कि वो क्या है? नेग्लिजिबल मास का है। नेग्लिजिबल का मतलब जीरो बिल्कुल भी नहीं होता है। क्लियर है? अब देखिए, this particles are usually accompanied by the gamma radiation. Beta particles have less ionizing power than the alpha particle. Ionizing power क्या होता है, इस चीज को समझेंगे। आयोनाइजिंग पावर मतलब होता है कि आयंस में कन्वर्ट करवाना, ठीक है। तो आयंस में कन्वर्ट करने का पावर किसके पास ज्यादा होता है? Beta particles have less ionizing power than the alpha particle. तो alpha पार्टिकल के पास ज्यादा होता है और beta पार्टिकल के पास, लेकिन पेनिट्रेटिंग पावर किसके पास ज्यादा होता है? Beta पार्टिकल के पास। ये चीज क्लियर है?
अब देखिए, अब हम लोग देख रहे हैं gamma रेज। अब gamma रेज में क्या होता है, जो पेनेट्रेटिंग पावर था लिखा हुआ है, the these have these have been more penetrating power than the alpha and the beta particle. दोनों से ज्यादा किसमें है, किसमें है, gamma में। अब हम लोग अगर बात करते हैं ऑर्डर का, तो पेनेट्रेटिंग पावर सबसे ज्यादा किसमें होगा, gamma रेज, उसके बाद beta, उसके बाद से क्लियर है। अब देखिए यहाँ पर these having the same character as that of very short electromagnetic wave called X rays. इसके पास पूरे की पूरी ऐसी कैरेक्टर होती है जो कि एक्स रेज के पास होती है। एक्स रेज का नाम सुना है, ठीक है, तो एक्स रेज के पास जो भी कैरेक्टर होता है वो सारे के सारे इसके पास भी कैरेक्टर होता है। समझ में आ रहा है? Same character as that of very short electromagnetic wave called X ray. तो X, they have no mass no charge, इनके पास कोई मास भी नहीं होता है, कोई चार्ज भी नहीं होता है। क्लियर है? Gamma rays are produced during disintegration of radioactive substance along with the beta particles and during nuclear fission. जब न्यूक्लियस टूटता है, ठीक है, न्यूक्लियस जब टूटता है उस समय क्या होता है, जैसे कि अभी हमने radioactive, radio nuclear, radio क्या पढ़ा है, radioactivity पढ़ा है, radioactivity. तो radioactivity अभी जब वीडियो स्टार्ट होने से पहले हमने बताया था कि radioactivity होता क्या है। तो जो भी सब्सटेंस जो है जिसका अनस्टेबल न्यूक्लियाई है वो स्टेबिलिटी को अचीव करने के लिए बार-बार क्या करता है, अपने मास को लॉस करता है in the form of alpha, beta और gamma पार्टिकल्स।
अपने मास को लॉस
जब alpha और beta पार्टिकल्स का इमिशन होता है यानी वो बाहर निकालता है, उस समय gamma पार्टिकल्स भी निकलता है। समझ में आ रहा है? यानी न्यूक्लियर फिजन यानी न्यूक्लियर जब टूटता है तो उस समय इसका भी इमिशन होता है, लेकिन इसके पास कोई मास नहीं होता है, कोई चार्ज नहीं होता है। वही बात यहाँ पर लिखा हुआ है। They are uncharged and having poor ionizing power. और जब बात करते हैं आयोनाइजिंग पावर का, तो आयोनाइजिंग पावर सबसे कम किसमें होता है, gamma में, उसके बाद beta में, और सबसे ज्यादा alpha में। आयोनाइजिंग पावर का बात कर रहे हैं, ठीक है। अब पेनिट्रेटिंग पावर जब इसका क्या हो जाएगा, उल्टा हो जाएगा। क्लियर है, समझ में आया? अब देखिए आपका जो है ये एक तरफ यहाँ पे alpha पार्टिकल लिखिएगा, एक तरफ बीच में क्या लिखेंगे beta पार्टिकल, और एक तरफ लिखेंगे gamma पार्टिकल, और तीनों का एक साथ कंपेयर करके चार्ट बना देंगे। ऐसे क्या हो जाएगा, तीनों एक पास लिख देंगे तो आप आसानी से उसको कर लेंगे। क्लियर है?
अब देखिए, अब radioactivity को कैसे मेजर किया जाता है वो चीज़ हम लोग पढ़ेंगे। Measurement of radioactivity. To measure the radiation of alpha, beta and gamma particles, many techniques involve detecting and counting of individual particles of photons are used. यहाँ पर ये बात कहा जा रहा है कि जब हम लोग किसी भी radioactive सब्सटेंस को मेजर करते हैं तो उस समय बहुत सारा टेक्निक का इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। ये सब लैंग्वेज लिखने का तरीका है। आप लोग भी जब लिखेंगे तो हाँ, तो आप ऐसा नहीं है कि आपको बिल्कुल ही उस चीज़ के बारे में नॉलेज जो है जीरो है, कहीं ना कहीं आपको तो कुछ तो पता ही होगा। तो जब आप इस्तेमाल करेंगे, जैसी बात है कि radioactivity मेजर करने के लिए बहुत सारे टेक्निक है, लेकिन उसमें से हम लोग दो चार ही टेक्निक पढ़ने वाले हैं, समझ में आ रहा है। तो कोई भी लैंग्वेज लिखना है तो ये चीज़ आप लोग उसमें डाल सकते हैं, ठीक है। ये बुक से उठाया हुआ है, तो जैसे कि यहाँ पर लिख लिए, इसमें क्या होता है कि involving detecting and counting of individual particle और फोटॉन्स आर यूज्ड। फोटोन क्या होता है? लाइट। लाइट के बारे में सुना है कि नहीं? ठीक है, तो फोटॉन्स उसी से रिलेटेड है, ठीक है। फिजिक्स में आप लोग फोटॉन्स का जो है पढ़े होंगे क्लास ट्वेल्थ में, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि इन्वॉल्विंग डिटेक्टिंग, डिटेक्टिंग का मतलब उसको डिटेक्ट करना, समझ में आ रहा है। And counting the individual particle, जो भी उसमें इंडिविजुअल पार्टिकल इन्वॉल्व है सबको काउंटिंग करने में क्या करता है, ये जो भी टेक्निक्स है उसमें इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। The method of selecting for the measurement of the radioactivity depends upon the extent of energy, invisibility and permeability of a radiation. एक radiation है वो जितना ज्यादा फैला हो रहेगा, ठीक है, एक्सटेंट जितना ज्यादा फैला रहेगा उसके मेजर, देखिए यहाँ पर method of selecting of measurement of radioactivity, कौन सा मेथड हमको इस्तेमाल करना है, कौन सा मेथड हमको इस्तेमाल करना है वो चीज कैसे पता करेंगे, तो पहले देखेंगे जो भी radioactive सब्सटेंस है उसका एनर्जी लेवल कितना ज्यादा है, अगर ज्यादा है तो दूसरा इंस्ट्रूमेंट इस्तेमाल करेंगे, छोटा है, छोटे रेंज पे है तो उसका दूसरा इंस्ट्रूमेंट इस्तेमाल करेंगे। क्लियर है। अब देखिए कुछ डिवाइसेस हैं जिसका इस्तेमाल करके हम लोग क्या करते हैं, radioactive सब्सटेंस का मेजरमेंट करते हैं, जैसे कि गैस आयोनाइजेशन डिवाइसेस, ठीक है, उसमें आयोनाइजेशन चैम्बर है, प्रोपोर्शनल काउंटर है, जीगर मुलर काउंटर है। हम लोग जीगर मुलर काउंटर के बारे में देखेंगे, ठीक है, थोड़ा थोड़ा सबके बारे में देख लेते हैं, ठीक है। आयोनाइजेशन चैम्बर देख, चलिए देख, देखते हैं क्या होता है। They are the availables in the various shapes and size, ठीक है, ये अलग अलग प्रकार के अलग अलग शेप के होते हैं। क्या ionization chamber, ionization chamber basically हम लोग किसमें पढ़ रहे हैं, measurement of radioactivity.
उसमें जो डिवाइस इस्तेमाल होते हैं वो यहाँ पर हम लोग पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर an ionization chamber consist of a chamber filled with the gas and fitted with the two electrodes kept in the different electrical potential and a measuring device to indicate the flow flow of electric current. हमने क्या किया, बेसिकली एक ट्यूब, ट्यूब देखे हैं, मरकरी देखे हैं, उसी मरकरी को समझ लीजिए, ठीक है। एक पॉइंट और दूसरा पॉइंट, दोनों एंड को क्या कर दिया, दूसरे अलग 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 पोटेंशियल डिफरेंस से हम लोग क्या कर दिए, दोनों को एक दूसरे के कनेक्ट कर दिए, ठीक है। तो अलग अलग पोटेंशियल डिफरेंस है, जैसी बात है पोटेंशियल डिफरेंस जब अलग होगा तभी क्या होगा, मूवमेंट ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है। पोटेंशियल डिफरेंस के वजह से ना इलेक्ट्रॉन्स का मूवमेंट होता है, और इलेक्ट्रॉन्स का मूवमेंट होगा तो इलेक्ट्रिक करंट का भी जनरेशन होगा। जब इलेक्ट्रिक करंट का जनरेशन होगा तो जाहिर सी बात है उसमें कोई ना कोई radiation आया है, और radiation या तो वो पाथ को इंटरप्ट करेगा या फिर वो उसको प्रमोट करेगा। जैसे कि कोई भी चार्ज को हम लोग जोड़ दिया, जैसे कि इसको फिगर से जरा हम समझ लेंगे, यहाँ पर और यहाँ पर दो क्या है, अलग अलग पोटेंशियल डिफरेंस है दोनों एंड पर, और दोनों को क्या कर दिया, हम ज्वाइंट कर दिए। बीच में हमने क्या लिया, एक चैम्बर बना लिया, जिस चैम्बर का ना आयोनाइजेशन, ठीक है। अब यहाँ पर से हम लोग करंट पास करेंगे, तो करंट जब पास करेंगे तो यहाँ पर एक डिवाइस लगा दिया, ठीक है, बीच में एक डिवाइस लगा दिया जो कि इलेक्ट्रॉन्स के फ्लो को काउंट करेगा, कितना इलेक्ट्रॉन्स इधर से इधर मूव कर रहा है। अब देखिए यहाँ पर क्या हुआ कि पोटेंशियल डिफरेंस अलग-अलग है, ठीक है, तो जाहिर सी बात है इधर से इलेक्ट्रॉन्स जाएगा और यहाँ से यहाँ पर जाने के लिए सिर्फ और सिर्फ इसके पास क्या है, गैस है, ठीक है, तो वो गैस नहीं जा सकता है, गैस में ट्रेवल कर सकता है, नहीं कर सकता। तो जाहिर सी बात है, तो यहाँ पर जब आएगा क्या आएगा, रेज आएगा, तो रेज क्या करेगा, जो इसमें पार्टिकल्स है इसको क्या कर देगा, तोड़ेगा। जो तोड़ेगा तो पॉजिटिव चार्ज अलग और निगेटिव चार्ज अलग, तो निगेटिव वाला चार्ज मूव करेगा, जब मूव करेगा तो ये डिवाइस में डिटेक्ट हो जाएगा। क्लियर है, समझ में आया? तो वही चीज यहाँ पर लिखा हुआ है, an ionization chamber is consist of a chamber filled with gas. जो चैम्बर होता है उसमें क्या भरा होता है, गैस भरा होता है, and fitted with the two electrodes kept in the different electrical potential. दोनों का पोटेंशियल डिफरेंस अलग होगा, दोनों अपोजिट साइड पे रख देंगे। And a measuring device to indicate the flow of electric current, और उसमें मेजरिंग डिवाइस जो इलेक्ट्रिक करंट के फ्लो को क्या करेगा, मेजर्स करेगा। क्लियर है, समझ में आया? तो यहाँ पे लिखा हुआ radiation brings about ionization of the gas molecule और ions which cause emission of the electrons which turns reveals the change in electrical potential. जो इसमें गैस मौजूद है उसमें क्या होगा, alpha beta पार्टिकल्स आएगा और उसको गैस का मॉलिक्यूल को क्या करेगा, ब्रेक करेगा, तोड़ देगा। ठीक है, आगे जीगन मुलर जब काउंटर पढ़ेंगे तो और अच्छे से समझ में आ जाएगा, ठीक है। ये चीज क्लियर है। अब देखिए एक होता है प्रोपोर्शनल काउंटर। प्रोपोर्शनल काउंटर क्या होता है, देखिए ये सेम वही चीज है, आयोनाइजेशन चैम्बर पढ़े हैं अभी तो सेम आयोनाइजेशन चैम्बर ही है, लेकिन इसका, अ, मतलब कि लिखा हुआ है they are the modified ionization chamber. क्या है, थोड़ा सा इसमें क्या कर दिया गया, मॉडिफाई कर दिया गया। इसमें क्या होता है, in which an applied potential ionization, uh, of primary electrodes cause the production of more free electrons which get the carrier of to the anode, gets carried to the anode. जाहिर सी बात है नेगेटिव चार्ज, अ, कैथोड से कहाँ जाता है, एनोड की तरफ, तो वही सारी बातें यहाँ पर लिखा हुआ है। For each primary electrodes liberated, primary electrodes मतलब क्या हो रहा है, जो पहला इलेक्ट्रॉन है, ठीक है, कोई भी गैस मॉलिक्यूल होगा तो उसके, अ, बहुत सारे क्या होंगे, ऑर्बिट्स होंगे, ठीक है। जो आउटर मोस्ट ऑर्बिट होगा उस वाले में से जो इलेक्ट्रॉन निकलेगा उसे क्या बोल दिया गया, प्राइमरी इलेक्ट्रॉन। और इसके इलेक्ट्रॉन्स के निकलने के बाद से जो दूसरा इलेक्ट्रॉन इसी के ऑर्बिट से निकल रहा है उसे क्या बोल देंगे, सेकेंडरी इलेक्ट्रॉन। क्लियर है? प्राइमरी इलेक्ट्रॉन किसे बोल रहा है, समझ में आया? तो वही सारी, ए, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है, for each primary electrons liberated much more additional electrons get liberated, much more additional electrons get liberated, the current plus through electrical circuit is greatly amplified. ये कह रहा है जैसे एक निकलेगा तो एक के बाद एक निकलता चला जाएगा और क्या हो जाएगा, जो इलेक्ट्रिक करंट है वो क्या हो जाएगा, बढ़ता चला जाएगा, क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स ज्यादा जब फ्री हो जाएंगे तो इलेक्ट्रॉन्स के मूवमेंट्स को ही तो काउंट करेगा ना, इलेक्ट्रॉन्स के जब फ्लो होता है तभी तो करंट होता है। करंट क्या होता है, बेसिकली मूवमेंट्स ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होता है कि नहीं होता है, पढ़ा है कि नहीं फिजिक्स में? तो वही सारी चीजें यहाँ पर लिखा हुआ है, ठीक है। The voltage range over which the gas amplified ionization occurs is called proportional region. अब प्रोपोर्शनल रीजन इसलिए बोला कि आपने पढ़ा होगा कि जैसे जैसे इलेक्ट्रॉन्स का लेवल बढ़ेगा वैसे वैसे करंट का लेवल बढ़ता चला जाएगा, तो ये प्रोपोर्शनल बताया गया, इसीलिए इसको प्रोपोर्शनल नंबर चैम्बर कहा गया। जैसे जैसे इलेक्ट्रॉन्स बढ़ता चला जाएगा वैसे वैसे करंट भी, क्लियर है, वही सारी बातें यहाँ पर लिखा हुआ है। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ आयोनाइजेशन चैम्बर और यहाँ पर लिखा हुआ है, देखिए दो फिगर है, दोनों फिगर को समझिए। देखिए यहाँ पर फिगर सबको दिख रहा है, देखिए यहाँ पर, ठीक,
ग्रुप में डाल दीजिए फ़ोन में देखेंगे।
देखिए एक लोग क्लिक कर लीजिए और इसमें डाल दीजिए। देखिए यहाँ पर जो फिगर है इसमें देखिए इसमें गैस भरा हुआ है और दोनों तरफ क्या है, डिफरेंट इलेक्ट्रोड्स है। देखिए यहाँ पर एक तरफ इधर इलेक्ट्रोड है, एक तरफ ये वाला इलेक्ट्रोड है, दिख रहा है। अब इसमें alpha beta पार्टिकल्स जो है इंटर कर रहा है। देखिए alpha beta पार्टिकल्स इंटर कर रहा है। अब इसमें जो गैस मौजूद है, देखिए आसानी से बैठ जाइए लोग, सबको दिख जाएगा, ग्रुप में डाल दो, जहां जहां जो बैठा है वहीं वहीं बैठिए, सबको दिख जाएगा, ठीक है। अब जो alpha पार्टिकल से beta पार्टिकल से इंटर कर रहा है कि नहीं कर रहा है, दिख रहा है। तो alpha पार्टिकल beta पार्टिकल जब इंटर करेगा तो अंदर वाले जो गैस मॉलिक्यूल है इसको क्या करेगा, पेनिट्रेट करेगा, तोड़ेगा, इसका इलेक्ट्रॉन्स को, आउटरमोस्ट इलेक्ट्रॉन को बाहर निकाल लेगा। जितना इलेक्ट्रॉन फ्री होगा उतना ही क्या होगा, मूवमेंट होगा। क्लियर है। देखिए यहाँ पे high penetrating gamma rays can enter via outer wall, gamma rays outer wall से इंटर कर गया, दिख रहे हैं। gamma रेज इधर से भी इंटर कर सकता है साइड से, और alpha और beta यहाँ पे लिखा हुआ है लो पेनेट्रेटिंग, लिखा हुआ है low penetrating alpha and beta rays can enter via an end window. In window के तरह, तरफ से कौन, alpha और beta, ठीक है। जबकि gamma पार्टिकल्स के पास हाई पेनिट्रेटिंग पावर होता है ना, तो वो वाल को क्रॉस करके भी अंदर जा सकता है। क्लियर है।
इन्हीं रेज की होती है।
हाँ, बेसिकली जो एक्स रेज होता है वो सब ये बताया तो क्या है अभी कि एक्स रेज क्या है, gamma पार्टिकल ही तो है, ठीक है।
नुकसान करता हुआ
नुकसान भी करता है और जाहिर सी बात है अगर वो आपको डिटेक्ट बीमारी को नहीं पकड़ पाएंगे तो बीमारी उससे भी ज्यादा नुकसान करेगा।
रेज की
हाँ, रेज की वजह से। अब कोई भी बीमारी है आपको जिसको डिटेक्ट करने के लिए इसका इस्तेमाल किया गया है, तो अगर, अगर मान के चलिए कि आपको पता ही नहीं चले कि कौन सा बीमारी है, तो क्या आप कभी ठीक रह पाएंगे? नहीं रह पाएंगे। तो उस बीमारी से बचने के लिए, एक बड़ा नुकसान से बचने के लिए एक छोटा नुकसान क्या होता है, अच्छा होता है। वही सारी बातें यहाँ पर है। देखिए detector of ionization radiation basic scheme, ये बेसिकली ये क्या है, ये भी वही चीज है जो यहाँ पर बताया गया, ठीक है। अलग-अलग फिगर में दिखाने की कोशिश किया गया है। क्लियर है। अब ये प्रोपोर्शनल जो चैम्बर है ये ऐसा होता है क्योंकि इसमें जितना इलेक्ट्रॉन्स बढ़ेगा उतना नंबर ऑफ काउंट बढ़ता चला जाएगा, ठीक है। अब देखेंगे Geiger Muller counter. Geiger Muller counter को जीगर मुलर, जीगर काउंटर को क्या बोलते हैं, जीगर मुलर काउंटर भी बोलते हैं। ये सारी चीजें हैं जो कि आपको, जो आपको लिखने में मदद करेगा, ठीक है। It is widely used at application such as radiation dosimetry, radiological pro-, protection, experimental physics and the nuclear industry. कहाँ कहाँ यूज होता है ये सारा आपको याद करने वाला चीज है, ठीक है। जो समझने वाला चीज है उस पर देखते हैं, ठीक है। ये देखिए प्रिंसिपल, ये वर्क कैसे करता है, ठीक है। The Geiger Muller tube is filled with the inert gas such as helium, neon, argon at low pressure to which high voltage is applied. इसके अंदर जो गैस भरा होगा उस गैस में कौन-कौन सा गैस इस्तेमाल किया जाएगा? हीलियम, नियॉन, आर्गन। उनका प्रेशर क्या होगा? लो, और वोल्टेज क्या होगा? ये चीज याद रखना है, लो प्रेशर हाई वोल्टेज, ठीक है। Low pressure LP, high voltage HV, ऐसे याद कर लीजिए, एलपी एचवी। क्लियर है। The tube is briefly conducts electrical charge when a particles of photon incidents radiation makes gas conducting by a ionization. अब इसमें क्या हुआ कि जो भी गैस मौजूद है उसमें क्या होगा कि जब भी alpha beta पार्टिकल्स इंटर करेगा तो उसके गैस को क्या करेगा कि आयोनाइजेशन करेगा, आयंस में तोड़ेगा। आगे समझेंगे, देखेंगे, लिखे भी हैं आगे। तो इस आयंस में जब तोड़ेगा उसके कंडक्शन को जब मेजर करेगा, इसी को क्या बोलते हैं? जीगर मुलर काउंटर, ठीक है।
डिटेक्ट करता है।
हाँ, द
पार्ट में मतलब
नहीं, इलेक्ट्रॉन्स के मेजरमेंट को ये कंडक्ट कर रहा है। ये बेसिकली हम लोग इसको किसमें पढ़ रहे हैं? radioactivity. किसमें पढ़ रहे हैं?
radioactivity.
पढ़ रहे हैं कि नहीं पढ़ रहे? तो radioactivity का मेजरमेंट जो हो रहा है वो किसके थ्रू हो रहा है? जीगर मुलर काउंटर एक डिवाइस है, उसके भी थ्रू हो सकता है, ठीक है। तो उस डिवाइस के बारे में हम पढ़ रहे हैं, तो डिवाइस का जो आपका मेन काम क्या है? मेजरमेंट करना, किसके? radioactivity को। क्लियर है? वही चीज है। The ionization of the considerable amplified with tube to send discharge effect to produce a easily measured detection plus which to process and display electronics. देखिए आगे, देखिए इसमें प्रिंसिपल में जो है सारी बातें आपको याद करने वाला है, जो कि मतलब कि क्या-क्या होता है वो सारी बातें यहाँ पर लिखी गई हैं। देखिए the ionization is considerably amplified within the tubes. जो भी आयोनाइजेशन होगा वो एम्पलीफाइड, एम्पलीफाइड का मतलब क्या होता है?
क्लियर
एम्पलीफाइड, एम्पलीफाइड का मतलब सुना है इससे पहले कहीं? एम्पलीफिकेशन, बढ़ा देना, ठीक है। जो भी हम लोग एम्पलीफिकेशन जहां भी आप वर्ड सुने हैं तो वो उसका मतलब क्या होता है? बढ़ा देना, ठीक है। तो वो, वो आप लोग इसका समझिएगा। देखिए इसका हम लोग कंस्ट्रक्शन पर चलते हैं, बनता कैसे है। देखिए ये एक क्या होता है कि एक गैस चेंबर बनाया जाता है सबसे पहले, ठीक है। उस गैस चेंबर के अंदर, ठीक है, हमारे क्या होते हैं, गैस होते हैं। गैस कौन कौन सा? आर्गन, नियोन, हीलियम, ये सब उसमें अंदर ले सकते हैं, ठीक है। तो जो भी यहाँ पर होगा, दिख रहा है,
ठीक है, दिख रहा है।
देखिए यहाँ पर गैस चैम्बर के अंदर क्या है, गैस भरा हुआ है। अब देखिए यहाँ पे समझिए, ये हाई वोल्टेज है,
चालू करो वही आ रहा है।
ठीक है, हाई वोल्टेज। देखिए यहाँ पे निगेटिव जो गैस का जो चैम्बर है, ये देखिए इसको, इसको समझ लीजिए, ठीक है, ये गैस का चैम्बर है, ठीक है, ये खाली बोतल है, इसके अंदर जो है क्या है कि यहाँ पर एक हमने तार जोड़ दिया और एक तार बीच से जोड़ दिया, एक ऐसा इधर से इधर कनेक्शन किया है, बीच में रॉड लगा दिया है। उस रॉड में ऐसा लगाया है कि यहाँ पर रॉड से इसका कनेक्शन बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। ये एक तार इसमें जोड़े हैं, पूरे ये जो आप गोला है दिख रहा है बोतल, इस बोतल में एक तार हमने जोड़ दिया, ठीक है। तो यहाँ पे निगेटिव वाला चार्ज है और पॉजिटिव वाला बीच में ऐसे रॉड है जो कि इसको आसानी से यहाँ पर लगा दिया है। ऐसे लगाया है कि ये वाला चीज इससे टच ना हो, यहाँ पर क्या लगा दिया है, कुछ ऐसा सब्सटेंस लगा दिया है जिससे इलेक्ट्रिक करंट इसमें से इसमें पास ना हो, ठीक है। तो एक सर्किट जैसा हमने बना लिया, दिख रहा है यहाँ पर निगेटिव चार्ज और पॉजिटिव चार्ज, क्लियर है। अब देखिए इसमें क्या हो गया कि इसमें हमने आर्गन, आर्गन गैस ले लिया है और इथेनॉल भी ले लिया है, ठीक है। इथेनॉल जो है इवोपरेट होता है आसानी से, समझ में आ रहा है। गैस मीडियम हमने कैसे क्रिएट किया है, समझ में आया। अब देखिए यहाँ पे ये क्या है, हमारा जो गैस चैम्बर था ये किससे बना हुआ है, मेटल से बना हुआ है। तो ये कंस्ट्रक्शन में आप इसको आसानी से लिख सकते हैं। ये वोल्टेज हमने हाई रखा है, वोल्टेज क्या रखा है, कितना वोल्टेज, 1000 से 3000 वोल्ट, 1000 से।
एक हज़ार से तीन हज़ार। तीन हज़ार
अब देखिए बीच में जो डिवाइस लगाया है, बीच में जो डिवाइस लगाया है यही, इसी का नाम क्या है, जीगर मुलर काउंटर। और ये क्या है, amplifiers and pulse counter, amplifiers and इसी को क्या बोलते हैं, जीगर मुलर काउंटर बोलते हैं।
pulse counter counter
क्लियर है, समझ में आया। अब देखिए जो आप इलेक्ट्रॉन्स का मूवमेंट होगा वो हमेशा कहाँ से होता है, निगेटिव से।
positive.
जो बीच में गैस चैम्बर में इसके अंदर, ठीक है, इसके अंदर जो भरा पड़ा है गैस, उसमें क्या हुआ कि alpha beta पार्टिकल्स का जब उस पर बम्बार्डिंग होगा तो उसमें क्या होगा, जो भी यहाँ पर मौजूद है वो क्या होगा, उसका आयोनाइजेशन हो जाएगा। आर्गन मौजूद है तो आर्गन मौजूद है तो आर्गन में से एक इलेक्ट्रॉन निकल जाएगा बाहर, ठीक है, एक इलेक्ट्रॉन निकल जाएगा, आर्गन पे पॉजिटिव चार्ज, और इलेक्ट्रॉन किस चार्ज का होता है, नेगेटिव चार्ज का। तो जो इलेक्ट्रॉन्स नेगेटिव चार्ज का है वो कहाँ चला जाएगा, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है ना, इलेक्ट्रॉन्स नेगेटिव चार्ज का वो कहाँ जाएगा, एनोड के तरफ, और पॉजिटिव चार्ज कहाँ जाएगा, कैथोड के तरफ। कि कैथोड क्या होता है, नेगेटिव चार्ज होता है, और कैथोड क्या होता है, नेगेटिव चार्ज, एनोड क्या होता है। तो जो भी इलेक्ट्रॉन है वो कहाँ जाएगा, एनोड पे, और जो कैथोड है वो कहाँ जाएगा, ए, जो पॉजिटिव चार्ज है वो कहाँ जाएगा, कैथोड पे जाएगा। अब देखिए जो इलेक्ट्रिक करंट होता है वो क्या कैसे होता है, जैसे कि देखिए यहाँ पर समझिए, सबको दिख रहा है, ठीक है, ये पॉजिटिव चार्ज है यहाँ गया, अब ये पॉजिटिव चार्ज ये पूरे सरफेस पे है, ठीक है, अब इसको मूव करने का एक ही रास्ता मिलेगा, ठीक है, दिख रहा है कि नहीं दिख रहा? उसी तरह इलेक्ट्रॉन है, इलेक्ट्रॉन आया यहाँ पर एनोड के पास, अब इलेक्ट्रॉन क्या करेगा, इससे मूव करना स्टार्ट करेगा। दिख रहा है इलेक्ट्रॉन, यहाँ से इलेक्ट्रॉन बीच वाला रॉड है ना ये, अब इस वाले रॉड रॉड्स पे क्या होगा, चारों तरफ इलेक्ट्रॉन्स जमा होते जाएंगे और ये इलेक्ट्रॉन्स इस रास्ते से आकर के यहाँ पर आकर के कंप्लीट कर लेंगे सर्किट एक। जब मूवमेंट्स ऑफ इलेक्ट्रॉन क्या करता है, करंट का प्रोडक्शन करता है कि नहीं करता है, तो वही जब इलेक्ट्रॉन्स यहाँ से जब मूव करेगा तो यहाँ पर जब आएगा तो उसको क्या मिलेगा, पॉजिटिव चार्ज मिलेगा, आर्गन वाला मिलेगा कि नहीं मिलेगा, फिर वो मिल जाएगा, निगेटिव पॉजिटिव आपस में मिल जाएगा तो क्या बन जाएगा, आर्गन का मॉलिक्यूल बन जाएगा। तो वो टूटा भी और बन भी गया, समझ में आया वो, लेकिन वो सर्किट कंप्लीट होने के बाद बना, और इतना तेजी से यहाँ पर होता है within two second, two second से भी कम यहाँ पर हमको चेंजेस देखने को मिलता है यहाँ इसके अंदर, और उसको काउंट कर लेता है जीगर मुलर काउंटर। क्लियर है? जीगर मुलर काउंटर का कंस्ट्रक्शन समझ में आया सबको? एक बार फिर से बता दे। देखिए जीगर मुलर काउंटर में सबसे पहले अगर आपको कंस्ट्रक्शन, वर्किंग, सारा बात देखिए वर्किंग में जो हमने बताया वो सारी बातें यहाँ पर लिखा हुआ है, कैसे कैसे क्या होता है, ठीक है। लेकिन ये इस सारा चीज इस फिगर से ही समझेंगे, ठीक है। कंस्ट्रक्शन, वर्किंग, सारा चीज इस, इसी से छुपा हुआ है। कंस्ट्रक्शन में क्या बनाया कैसे है आपने, वर्किंग में काम कैसे कर रहा है, तो बना किस चीज से है, देखिए यहाँ पे बीच में जो है टंगस्टन लगा हुआ है, इसमें क्या होता है इलेक्ट्रोड है, ठीक है। और ये जो आपका गैस चैम्बर बना हुआ है किससे बना हुआ है, मेटालिक ट्यूब से बना हुआ है। इसमें एक सर्किट कंप्लीट किया जाता है बीच में, और यहाँ पर क्या लगाते हैं, यहाँ पे जीगर मुलर काउंटर लगाते हैं और साथ ही साथ जहाँ पे जो वोल्टेज देते हैं कितना देते हैं,
एक हज़ार से तीन हज़ार।
ये सब कंस्ट्रक्शन में लिख देंगे, ठीक है। अब वर्किंग में बात करते हैं। वर्किंग में क्या होता है कि हमने जो गैस अंदर लिया है, जो गैस अंदर लिया है, जैसे कि आर्गन गैस हमने अंदर लिया है, उस आर्गन गैस क्या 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 होगा, सबसे पहले आयोनाइजेशन, आयोनाइजेशन होगा तो आर्गन क्या होगा, आर्गन से इलेक्ट्रॉन बाहर निकलेगा। तो इलेक्ट्रॉन जब बाहर निकलेगा तो वो इलेक्ट्रॉन कैसा होता है, निगेटिव चार्ज। तो जिससे जिस एटम से निकलता है उस पर क्या जाएगा, पॉजिटिव चार्ज। ये पॉजिटिव चार्ज वाला कहाँ जाएगा, कैथोड पे। कहाँ जाएगा, और निगेटिव चार्ज कहाँ जाएगा, एनोड पे।
थर्ड।
तो देखिए निगेटिव चार्ज, ये वाला निगेटिव चार्ज कहाँ आया, एनोड पे। ये वाला एनोड है ना, ये पूरा रॉड क्या है, एनोड का है। ये एनोड से निगेटिव चार्ज मूव करेगा और ये पॉजिटिव चार्ज कहाँ जा रहा है, ऊपर और नीचे, ऊपर और नीचे। इसका कहने का एरो दिखा रहा है कि पॉजिटिव चार्ज कहाँ आ रहा है, नीचे या फिर ऊपर जा रहा है। पॉजिटिव चार्ज ऊपर नीचे जा रहा है तो कोई दिक्कत है किसी को, क्योंकि पूरा का पूरा सिलेंडर क्या है, पॉजिटिव चार्ज ही है, कहीं भी जा सकता है वो, ठीक है। तो यहाँ पर जब पॉजिटिव चार्ज आकर के एक्युमुलेट हो गया, यहाँ पर आकर के क्या हो गया, पॉजिटिव चार्ज एक्युमुलेट हो गया, तो निगेटिव चार्ज इधर से आएगा और इधर से आते के साथ इसे कंप्लीट कर लेगा, निगेटिव और पॉजिटिव आपस में क्या हो जाएगा, मिल जाएगा। मिल करके फिर क्या बना लेगा, आर्गन का मॉलिक्यूल बना लेगा। समझ में आ रहा है? तो ये निगेटिव चार्ज जैसे मूव किया और मूव करने के बाद से आया तो यहाँ पर उसको ऑलरेडी उसका पॉजिटिव वाला पार्टनर मिल जाएगा, तो दोनों को मिला लेगा तो क्या बन जाएगा, फिर से वो गैस के फॉर्म में।
चार्ज को एक साथ मिला के
ठीक है, क्लियर है, समझ में आया कि नहीं आया? यही सारी बात को आपको वर्किंग में मिल जाएगा, आपको इसको लिखना है,
दो सेकंड।
ठीक है। ये चीज समझा कि नहीं समझा? ठीक है। अब देखिए हाफ लाइफ, radioisotopes, ये दो चीज पढ़ना है, इंपॉर्टेंट भी है। चलिए अभी हम लोग ने जो भी कुछ देखा उसमें किसी को डाउट, हम्म, किसी को कोई चीज पूछना है? अब देखिए हम लोग पढ़ने जा रहे हैं हाफ लाइफ के बारे में, ठीक है। हाफ लाइफ होता क्या है, अभी हमने बताया कि वो ऐसा वैल्यू होता है जो भी सब्सटेंस हमने लिया है उसका वो ऐसा टाइम पीरियड होता है कि वो जो हमने इनिशियल सब्सटेंस, इनिशियल का मतलब होता है शुरुआत में लिया गया सब्सटेंस, जो भी इनिशियल सब्सटेंस है जो हमने शुरू में लिया है उसका क्या हो जाए, अमाउंट बिल्कुल आधा हो जाए। क्लियर है? तो ऐसा सब्सटेंस जो इनिशियल वैल्यू से आधा हो जाए उस टाइम पीरियड को क्या कहते हैं, हाफ लाइफ कहते हैं, ठीक है। हाफ लाइफ या फिर टी हाफ। क्लियर है?
तो यहाँ पे लिखे different nucleotides different greatly in the rate of decaying. Rate of decaying का मतलब होता है, डिके का मतलब होता है सड़ना, ठीक है, समझ में आया? तो रेट ऑफ डिके का मतलब होता है कितने अमाउंट से वो कंज्यूम हो रहा है, खत्म हो रहा है, या फिर अपने आप मास को इमिट कर रहा है। क्लियर है? वो चीज यहाँ पे बताया गया है। The common way to characterize the future through the notation of half life. इसका, वो कितने अमाउंट से खर्चा हो रहा है, अपने आप से गायब हो रहा है, एक तरह से समझ ले, उस चीज को मेजर करने के लिए हम लोग हाफ लाइफ का इस्तेमाल करते हैं। क्लियर है? मान के चलिए एक सब्सटेंस हमने 100 ग्राम लिया, वो 80 ग्राम हो गया दो ही दिन में, ठीक है, तो वो जो उसका हाफ लाइफ कितना होगा, कितना समय लग जाएगा वो पूरा खत्म होने में, ये चीज को कैलकुलेट करने के लिए हम लोग उसको क्लियर कर रहे हैं, ठीक है। हाफ लाइफ का इस्तेमाल क्यों कर रहे हैं, समझ में आया? हाफ लाइफ को हम लोग टी हाफ से भी डिनोट करते हैं। इसका फॉर्मूला है एन नॉट। एन नॉट का मतलब होता है इनिशियल अमाउंट, ठीक है। हाफ लाइफ को जो है, जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है, देखिए लिखा हुआ है एन का मतलब क्या है, वह अमाउंट, जैसे कि यहाँ पर ये हमने एन जो लिया है, ये बेसिकली टी हाफ पे कितना बचेगा, आधा बचेगा। और एन नॉट का मतलब यहाँ पे हमने क्या लिया है, एन नॉट का मतलब क्या है, Initial amount.
Initial amount.
Initial amount का आधा हो गया तो वो क्या हो जाएगा, टी हाफ वाला अमाउंट हो जाएगा। ये चीज क्लियर है
एन को माने
क्या?
मतलब सर एन वो मतलब
हाँ, एन नॉट, एन नॉट का मतलब हो गया initial amount, initial amount of any substance. Clear है? अब देखिए यहाँ पे टी हाफ को निकालने के लिए कुछ फॉर्मूला है। अगर ये आपको दो नंबर सवाल में पूछा गया है, इस फॉर्मूला को लिख देंगे और कुछ डिफिनेशन लिख देंगे इस तरीके का, तो आपको पूरा का पूरा दो नंबर मिल जाएगा। सवाल करवा देंगे तो बेसिकली ये सवाल ही है, आपसे पूछा जाएगा, ठीक है।
नहीं मतलब वो पूछ रहे हैं इसे मतलब ये फॉर्मूला यूज करके
नहीं नहीं, ये फॉर्मूला यूज करके सवाल, इसमें आपको फिजिक्स थोड़ी पढ़ रहे हैं यहाँ पे। आप, आप किसके स्टूडेंट है, फार्मेसी के स्टूडेंट है? नहीं नहीं, वो आप उस, उस चीज में आप जाइएगा तो फिर दिक्कत हो जाएगा, ठीक है। आप फार्मेसी के स्टूडेंट हैं तो आपको सिर्फ पता होना चाहिए कि टी हाफ होता क्या है। क्लियर है? बेसिकली जो मैथ्स वाले स्टूडेंट है वो तो इसको सॉल्व भी करते हैं, हम लोग भी किए हैं, कब, इंटर में, ठीक है। देखिए यहाँ पे L N two by lambda, L N two क्या है, एल एन टू क्या है,
lambda
नहीं constant
initial constant value.
टी हाफ निकालने का ये फॉर्मूला है। एल एन टू क्या है, किसी को पता है? लॉग का नाम सुना है, ठीक है।
Yes. Yes sir.
तो लॉग और एल एन दोनों में डिफरेंस होता है, ठीक है, पढ़िएगा जाकर के। तो जब एल एन का वैल्यू हमने लॉग में कन्वर्ट करेंगे तो कितना आएगा, जीरो पॉइंट Six zero point six two nine three. ये यहाँ पे एल एन टू लिखा हुआ है, L N three, L N four ऐसे ऐसे हो सकता है। ऐसे log log two log base ten का जो हम लोग पढ़ते हैं, log base ten two, log base ten three, ऐसा पढ़ते हैं कि नहीं पढ़ते हैं? उसी तरह यहाँ पे L N two, L N three, L N four भी होता है, ठीक है। तो दोनों को कन्वर्ट करने के लिए कुछ एक वैल्यू होता है, वो चीज़ हमको पता होना चाहिए। टू पॉइंट इसका होता है log two, log L N two को पहले लॉग टू में कन्वर्ट करेंगे, फिर उसको two point three zero two से ऐसे मल्टीप्लाई करते हैं समथिंग, तो हमारा वैल्यू आता है।
और
और यहाँ पर क्या है, ये lambda, lambda is the wave length. Lambda क्या है? Wave length. Wave length पता है किसी को? है? Wave length,
पता है कि याद
थोड़ा बताइए सर।
wave length, wave का मतलब
धारा।
समझ में आ रहा है, उसी का लंबाई को क्या बोलते हैं, वेव लेंथ, ठीक है।
इलेक्ट्रिक का जो फ्लो।
हाँ, दो दो जैसे कि यहाँ पर अगर ऐसे ऐसे करके दो बनेगा, दो बीच के बीच का जो, जैसे यहाँ पर जैसे कि ऊपर नीचे ऊपर नीचे बनता है कि नहीं, तो ये दो बीच के बीच का डिस्टेंस को क्या बोलते हैं क्या, लेमडा, वेव लेंथ। क्लियर है। अब देखिए यहाँ पर क्लियरली यहाँ पे इनिशियल वैल्यू रिड्यूस करके कितना हो गया, एन बन गया, ठीक है। वही सारी बातें यहाँ पर लिखा हुआ। देखिए जो हम लोग हाफ लाइफ पढ़े हैं अभी, हाफ लाइफ, ये चीज दो नंबर में पूछेगा, ये चीज लिख दीजिएगा, इतना आपका दो नंबर मिल जाएगा। दो नंबर में पूछे जाने वाले सवाल को अगर आप अच्छे से नहीं लिखेंगे तो दो नंबर भी नहीं मिलेगा। अब सोच लीजिए दो नंबर के लिए कितना मेहनत करना पड़ रहा है। तो दस नंबर का सवाल अगर आप दस नंबर अच्छे से नहीं लिखेंगे तो उसमें दस नंबर के पेपर, मेरे पास पेपर है, स्क्रीनशॉट भी है, उस पर भी वीडियो बनाएंगे आप लोग का बहुत जल्द, तो उसमें आपको देखने को मिलेगा कि दो नंबर का, दस नंबर का जो सवाल है उसमें दो दो नंबर मिला है। अब सोचिए बच्चा लिख करके आ रहा है कि दस नंबर वाले दो सवाल कर लिए, बीस नंबर मिल गया, नहीं मिलता है। एग्जामिनर को दस नंबर के सवाल में आपको आठ नंबर देना बहुत बहुत ये हो जाता है, ज़्यादा हो जाता है। तो आप दस नंबर के सवाल में ऐसा कंटेंट डालिए, ऐसा उसमें जान डालिए कि वो दस नंबर देने पे मजबूर हो जाए, या फिर आठ नंबर कम से कम दे दे उसमें। अगर उतना भी नहीं मिलेगा तो आप स्कोर नहीं कर पाएगा। अच्छा समझ में आ रहा है? दस नंबर के सवाल में आप एक पेज लिख के चले, क्या वो दस नंबर देगा? नहीं देगा, बिल्कुल भी नहीं देगा। दस नंबर का सवाल में कम से कम आप पांच पेज, समझ में आ रहा है? दो नंबर का सवाल है, आधा पेज, इसमें आधा पेज में इतना कंटेंट लिख दीजिए कि दो नंबर वो दे दे। उसको पता होना चाहिए कि आपको सब चीज आता है। वो आपका कोई ना रिश्तेदार है एग्जामिनर, ना कोई भाई बहन है, कुछ भी नहीं है, वो आपको जानता बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। इसीलिए कोई भी चीज को लिखिए, ऐसा लिखिए कि उसको लगे कि सामने वाले को आता है।
उसको हाँ तो बाद में वहीं साइड में कोने में कहीं लिख दीजिए, वो देख लेगा कि हाँ इसको बच्चा को ये भी याद है। हाँ अब देखिए स्टडी ऑफ radioisotopes, ठीक है, radioisotopes जो होता है उसके स्टडी पढ़ेंगे। आपके सिलेबस में आयोडीन 131, 131 का मतलब क्या है यहाँ पर, उसका मास, एटॉमिक रेडियो आयोडीन का 131 मास है सर, लेकिन आयोडीन का मास कितना होता है 126.90। सर ये आप क्या पढ़ा रहे हैं? तो ये देखिए, ये हमने अभी बताया ना कि isotopes के बारे में हम लोग पढ़ रहे हैं, ठीक है, radioisotopes. Isotopes में क्या होता है, मास इसका ज्यादा है, तभी तो मास को क्या कर रहा है, ये रिड्यूस कर रहा है, रिड्यूस करके तभी तो स्टेबल न्यूक्लियाई को अचीव कर रहा है ना। तो वही चीज यहाँ पे आयोडीन 131 के बारे में हम लोग इसका यूज पढ़ेंगे, लोग कहाँ कहाँ इस्तेमाल होता है वो सारी बातें यहाँ पे पढ़ेंगे लोग। तो देखिए इसको diagnosis पर्पज के लिए इस्तेमाल किया जाता है। जो भी थायराइड ग्लैंड है उसमें ट्यूमर हो जाएगा, कितना बड़ा है उसको डिटेक्ट करने के लिए हम लोग किसका इस्तेमाल करते हैं, आयोडीन 131 का इस्तेमाल करते हैं। क्लियर है? Diagnosis, diagnostic aid for studying the functioning of the thyroid gland. Thyroid gland में जो भी इन्फेक्शन हो जाता है उस चीज़ को, उसमें ट्यूमर हो जाएगा, उस चीज़ को कितने बड़ा हुआ है ट्यूमर, उस चीज़ को पता लगाने के लिए, पोजीशन पता लगाने के लिए कि किस पोजीशन में हुआ है। थायराइड ग्लैंड कहाँ होता है आपके,
गले
क्लियर है? देखिए यहाँ पर थायराइड ग्लैंड दिख रहा है, यहाँ पर ये थायराइड ग्लैंड है यहाँ पर। और ये थायराइड ग्लैंड में क्या करें, सबसे पहले radioactive आयोडीन को इंजेक्ट किया गया और उसमें gamma rays, alpha rays, beta rays वहाँ से इमिट कराया जा रहा है और इमिट करा करके उसको क्या हम लोग पता लगा रहे हैं कि जो ट्यूमर का साइज कितना बड़ा है, ट्यूमर का पोजीशन कहाँ पर है, ये सारी बातें को वहाँ से पता लगाया जा रहा है। क्लियर है? मेरा बैग कहाँ है, उसमें चार्जर होगा, जरा वहाँ लगा दो, इसमें इसमें देखो तो। तो radioisotopes समझ में आया आयोडीन के लिए, ठीक है। ये चीज कैंसर के केस में भी इस्तेमाल किया जाता है। जब कैंसर हो जाता है तो उस चीज में देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है radioactive iodine is thyroid carcinoma, यानी थायराइड में जो कैंसर हो जाता है, this isotope is used most frequently after the surgical removal of the cancer to the treat the residual tumour. जो भी ट्यूमर हमारा बच जाता है, जैसे कि कैंसर होता है तो कैंसर क्या होता है कि वो सेल में अनकंट्रोल ग्रोथ होने लगता है, तभी तो कैंसर होता है ना।
यस सर।
उस कैंसर में क्या हुआ,
उस तरफ उधर।
वही वाला जल गया।
ठीक, जो भी कैंसर होता है, कैंसर के ट्यूमर को हम लोग क्या करते हैं, सर्जिकल रिमूवल, यानी बिल्कुल उस अनकंट्रोल सेल ग्रोथ को हमने काट को वहाँ से निकाल करके फेंक देना है। जब काट के निकाल करके फेंक दीजिएगा तो थोड़ा थोड़ा एक का दुक्का सेल कहीं तो बच जाएगा कि नहीं बच जाएगा। उस सेल को क्या बोलते हैं, रिसाइड्यू सेल। रिसाइड्यू यानी बचा हुआ, रिसाइड्यू ट्यूमर टिश्यू, ठीक है, जिसमें ट्यूमर है और टिश्यू यानी ग्रुप ऑफ सेल, उस चीज का हम लोग इलाज करने के लिए आयोडीन 131 का इस्तेमाल करते हैं। क्लियर है, समझ में आया? देखिए यहाँ पर ये चीज तो अभी बताए हैं, समझ में आ गया। Storage Condition, प्रिकॉशन और इसका एप्लीकेशन क्या होता है, फार्मास्यूटिकल कंपनी में फार्मास्यूटिकल एप्लीकेशन क्या है, ये सारे चीज को देख लेते हैं। Storage Conditions, आप ही दिमाग लगाइए और सोचिए कि अगर हम radioactive सब्सटेंस का अगर खुले बोतल में रख देंगे तो वो क्या बचेगा कि नहीं बचेगा? क्यों नहीं बचेगा? क्योंकि वो हमेशा radiation को क्या करता है, इमिट करता है। अब उसको हम लोग स्टोरेज करेंगे तो कहाँ करेंगे, क्लोज कंटेनर में, ठीक है। ऐसा कंटेनर में क्या आप उसको रखना पसंद करेंगे जिसमें रखने के बाद से रिएक्शन हो जाए? क्या वो ऐसा कंटेनर में रखेंगे? क्योंकि हमको आपको आइसोटोप्स जब इस्तेमाल करना रहेगा, आप उसमें से निकालेंगे तो वो आइसोटोप्स मिलेगा नहीं, वो तो रिएक्शन करके कुछ और बन गया है, समझ में आ रहा? तो उस वही सारी बातें हैं यहाँ पर कि किस किस कंडीशन में उसको जो है रखेंगे। तो great care needed to be handling the storage of the radioactive protective peoples personnels who handle. <coughs> देखिए इसमें ये भी बात लिखा हुआ है कि जब हम उसको हैंडल करते हैं, मान के चलिए हम उनको किसी एक, एक ऐसा आदमी को दे दिए जो उसके बारे में कुछ जानता ही नहीं है, वो उसको खोला और सूंघने लगा, है? तो क्या वो उसके आदमी को एक प्रॉपर नॉलेज होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए कि radioactive सब्सटेंस है और उसको हैंडल कैसे करना है, उस चीज़ के बारे में उसको पता होना चाहिए। जिस कंटेनर में लेके जा गया उसको फोड़ दिया, फोड़, फोड़ देगा तो क्या हो जाएगा, उसमें से वो हमेशा बाहर निकलेगा, वो कहेगा कि हम तो गिरे भी नहीं किए हैं, इसी में है, उसको क्या ही पता है कि इसमें से क्या हो रहा है, समझ में आ रहा है? तो उसके बारे में उसको अच्छा नॉलेज होना चाहिए, ठीक है। Certain precaution has to be taken while working with the detectors, tracer equipment, radio assay, manufacturing और handling the radioactive materials. तो कुछ, अ, प्रिकॉशन मतलब क्या होता है, कुछ बचाव जो है हम लोग क्या करना चाहिए, करना चाहिए जब हम उसको हैंडल कर रहे होते, कहीं से एक ज-, एक शहर से दूसरे शहर में लेके जा रहे होते हैं या फिर एक लैब से दूसरे लैब में लेके जा रहे होते हैं, तो कुछ हमको जरूरी है वो सारी बातें यहाँ पर जानना होता है, ठीक है। In order to have a protecting from hazardous of radiation, radioactive material must be stored area frequently visible by people. हम लोग को इसको बचाने के लिए इसके radiation को हम लोग को बहुत से बीमारी कॉज कर सकते हैं। इस चीज को बचाने के लिए हमको इसको ऐसा जगह पर रखना पड़ेगा जहां पे बार-बार आदमी ना जाए, यानी लैब में रखना पड़ेगा बेसिकली, ठीक है। हम ऐसा जगह पर रख दिया, बार-बार आदमी जा रहा है, वहां पे छू देगा, वहां पे कुछ हो गया तो फिर उसको दिक्कत हो जाएगा। समझ में आ रहा है? शैलेश कहाँ ध्यान है? In order to have a protection from hazardous radiation, ठीक है, समझ में आया। शील्डिंग में भी रिक्वायर्ड, यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, शील्डिंग में भी रिक्वायर्ड। जिस भी हम लोग कंटेनर में रख रहे हैं उसको क्या करना पड़ेगा, अच्छे से सील करना पड़ेगा, ठीक है। ठीक ग्लास, जैसे कि अभी बताया ना हमने कि उसका ट्रांसपेरेंट कंटेनर होना चाहिए, लेकिन उसमें क्या होना चाहिए, क्लोज होना चाहिए। क्लियर है? देखिए यहाँ पर ये लिखा हुआ है gamma रेज। gamma रेज के पास हम भी अभी बताया था हाई पेनेट्रेटिंग पावर होता है, बताया था कि नहीं बताया? वो वाल को क्रॉस करके अंदर पहुंच जाता है, पहुंच जाता है कि नहीं पहुंच जाता है? तो उस चीज को बचाने के लिए हम लोग जो शील्डिंग मटेरियल इस्तेमाल करते हैं वो किसका होना चाहिए, लीड का, लीड, ठीक है, समझ में आया? तो वो gamma radiation से बचाने के लिए हम लोग क्या इस्तेमाल कर रहे हैं, लीड का इस्तेमाल करने के लिए। The storage area must be required check for radioactivity. जहां पर हम लोग इसको रखे हैं वहां पर बार-बार ये भी चीज पता लगाना पड़ रहा है कि कहीं से कोई लीकेज तो नहीं है, कि रेडियो एक्टिव यहाँ पर हरकत तो हमको देखने को नहीं मिल रहा है। अगर मान के चलिए कोई लैब में आप रख दिए, वहां पे क्या हो गया, ये लीकेज हो रहा है और लीकेज होकर के पूरा ये खत्म हो रहा है और आपको पता नहीं चला, तो इस चीज के लिए हम लोग क्या करना पड़ेगा, regularly checkup for radioactivity. Clear है, समझ में आया कि नहीं आया? और कौन-कौन सा प्रिकॉशन है जो हम लोग इसको हैंडलिंग के द्वारा इस्तेमाल करते हैं? तो देखिए आप इसको हाथ से नहीं लेके जा सकते कहीं पे, ठीक है। इसको फोर्सेप, फोर्सेप चिमटा नाम सुना है, चिमटा के मदद से इसको कहीं भी लेके जाना है। जैसे कि टेस्ट ट्यूब होल्डर होता है, ठीक है, तो उसको पकड़ लिया, जिस कंटेनर में रखा उसको ले आके कहीं पे रख दिया, समझ में आ रहा है? तो इसको हाथ के मदद से आपको नहीं करना है। Smoking, eating, drinking activity should be not be hand activity should not be handle in the laboratory where the radioactive material is handle. जहाँ पे radioactive मटेरियल रखा हुआ है वहाँ पे आपको ये सब काम बिल्कुल भी नहीं करना है। क्लियर क्लियर है? जो भी आप कपड़ा पहने हैं ऐसा पहनिए कि आपको कोई भी radioactive सब्सटेंस आपको हार्म ना करे। यहाँ पे लिखा हुआ है sufficient protective clothing and shielding have to be used while handling a material. जो भी लैब में साइंटिस्ट वगैरह काम करते हैं तो हम लोग एक प्रॉपर उनका ड्रेस कोड देखते हैं कि नहीं देखते हैं? क्यों देखते हैं? कि वो हम लोग को हार्म ना करे। जो भी radioactive सब्सटेंस है इस्तेमाल कर रहे हैं, अगर वो आपको हार्म कर देगा तो फिर आपको क्या फायदा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर लिखा हुआ radioactive materials have to be stored in a suitable labelled container, lids bricks and preferably in the remote corner. अब देखिए ये चीज लिखा हुआ है कि जो भी हमने radioactive सब्सटेंस लिया है, रखा है, जिस लैब में रखा है, मान के चलिए हमने उस लैब में रख दिया और आपको नहीं पता है कि उसमें radioactive सब्सटेंस रखा गया, तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा? लेबलिंग करना पड़ेगा, ठीक है। उस पर लिख करके चिपकाना पड़ेगा कि इसमें हमने ये सब्सटेंस रखा है जो कि radioactive सब्सटेंस है। तो कोई भी जाएगा तो खोलने से पहले उसको देख लेगा कि ये radioactive सब्सटेंस है, और इसको लैब के बीच में नहीं रख के चले आना है, कोने में रखेंगे। समझ में आ रहा है? कोना में क्यों रखेंगे? क्योंकि ये गिर के कहीं टूट ना जाए। कोने में रखेंगे तो टूटेगा जल्दी, समझ में आ रहा है? तो वो प्रिकॉशन है, यहाँ पर सारी चीजें यहाँ लिखा हुआ है, ठीक है। Area where radioactive materials are stored should be monitor and tested radioactive. वही चीजें बात कि जहाँ पर रखे हुए हैं वहाँ बार बार चेक करना है कि radioactive सब्सटेंस जो रखा गया है वहाँ पर कोई जा तो नहीं रहा है, या फिर कोई भी ऐसी radioactivity एक्टिविटी शो तो नहीं हो रहा है हमको, वो बार बार चेक भी करना पड़ेगा। अगर जैसे जो सब्सटेंस इस्तेमाल कर लिए और वो radioactive सब्सटेंस है तो उसको क्या हम ऐसे ही फेंक देंगे? जैसे कि जो डिस्पोजल वाले बर्तन आते हैं, हमने इस्तेमाल किया उसको फेंक दिया, तो क्या इसका भी इस्तेमाल करके हम लोग फेंक देंगे? नहीं। अगर इसको हमको दफन करना है तो इसका एक प्रॉपर गाइडेंस है कि इतना फीट नीचे खोदेंगे, उसके अंदर इसको क्या करेंगे, दफन करना। समझ आ रहा है? तो वो सारी बातें यहाँ पे disposal of radioactive material should be carried out with great care. समझ में आया? अब इसका एप्लीकेशंस देख लेते हैं। एप्लीकेशंस मतलब क्या होता है?
एप्लीकेशंस बोले या फिर इसका एडवांटेज बोले या फिर यूजेस बोले, ठीक है। एप्लीकेशंस मतलब कहाँ कहाँ इसका इस्तेमाल है। अब हम लोग pharmaceutical, जैसे कि हम लोग क्या हैं, फार्मासिस्ट हैं, तो हम लोग को क्यों पढ़ना पड़ रहा है ये, ये चीज़ तो पता होना चाहिए ना। यही चीज़ नहीं पता है तो हम लोग radioactive सब्सटेंस पढ़ के क्या फ़ायदा, ठीक है। तो radioactive सब्सटेंस जो है हम लोग थेरेपी में इस्तेमाल करते हैं, अभी बताया ना कैंसर में, समझ में आया? तो यहाँ पे लिखा हुआ है कैंसर में इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। Radioisotopes is diagnosis, diagnosis में इस्तेमाल करते हैं, रिसर्च में इस्तेमाल करते हैं, और किसी भी चीज़ को स्टरलाइज करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। जो भी सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट्स होता है, सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट जिनका हम लोग इस ऑपरेशन के द्वारा इस्तेमाल करते हैं, उस सारे इंस्ट्रूमेंट को स्टरलाइज करने के लिए। माइक्रोबायोलॉजी में पढ़ा है, अभी नहीं पढ़ा आप लोग ने, तो माइक्रोबायोलॉजी पढ़िएगा तो वहाँ पे स्टरलाइजेशन मेथड है, तो सारा चीज़ को हम लोग यूवी रेज से क्या करते हैं, स्टरलाइज करते हैं। तो वो सारा जब बड़ा बड़ा हॉस्पिटल में जाइएगा तो एक यूवी चैम्बर्स अलग बना होता है, उसमें किसी को इंटर करना अलाउ ही नहीं है, ठीक है। जाएगा तो डॉक्टर जाएगा या फिर जो स्टाफ है अंदर का वो जाएगा, अदरवाइज कोई नहीं जाएगा। क्लियर है? तो यहाँ पे लिखा हुआ है, अब सबको कर एक एक करके बताया गया है कि थेरेपी में इस्तेमाल किया जाता है तो थेरेपी में कौन कौन सा थेरेपी है, स्टेरिलाइजेशन में इस्तेमाल किया जाता है तो स्टेरिलाइजेशन में कौन कौन सा radioactive सब्सटेंस है। यहाँ पर देखिए गोल्ड का जो गोल्ड है ना, लिखा हुआ है गोल्ड 198 लिखा हुआ है। एयू क्या है, एयू का मतलब गोल्ड, एजी का मतलब सिल्वर, ठीक है। तो ये उसका एटॉमिक नंबर है, एटॉमिक क्या है, सिंबल है, सिंबल इसका ये क्या बोलते हैं, लैटिन वर्ड से डिराइव होता है, इसी वजह से क्या हो जाता है, इसका नाम चेंज हो जाता है, ठीक है। तो ये सारा चीज यहाँ पे लिखा हुआ है कि कौन कौन सा radioactive सब्सटेंस कहाँ कहाँ इस्तेमाल किया जाता है, ये सब थोड़ा थोड़ा पढ़िएगा आप लोग। देखिए diagnosis में, रिसर्च में और ये इंडस्ट्री में क्या इस्तेमाल किया जाता है। आपको सिर्फ यहाँ पता होना चाहिए कि ये चार पॉइंट पता होना चाहिए, ठीक है, कि सबसे पहले क्या काम करते हैं, थेरेपी में इस्तेमाल करते हैं। दूसरा काम क्या करते हैं, diagnosis में इस्तेमाल करते हैं। तीसरा काम क्या करते हैं, रिसर्च में इस्तेमाल करते हैं। चौथा काम स्टरलाइजेशन में। और ये चारों पॉइंट पता है तो आप अपने मन से बना करके लिख सकते हैं। अगर आपको कुछ एग्जाम्पल चाहिए तो आप डिटेल में जा करके पढ़ सकते हैं। क्लियर है, समझ में आया?
यस।
स्टरलाइजेशन क्या होता है अभी बता रहे हैं ना, स्टरलाइजेशन क्या होता है। किसी को इसके पहले नाम सुने थे स्टरलाइजेशन के बारे में क्या? अब जितनी
इसमें से कोई सॉल्यूशन होता है।
बैक्टीरिया जो भी मौजूद होते हैं, हाँ, जो भी एक तरह से उसका शुद्धिकरण कर रहे हैं हम लोग, ठीक है। तो स्टेरिलाइजेशन मतलब क्या होता है कि जो भी बैक्टीरिया उसमें मौजूद है माइक्रो लेवल पे, आपको दिख तो नहीं रहा है, क्या यहाँ पे आपको कोई बैक्टीरिया दिख रहा है? नहीं दिख रहा है, लेकिन इसमें भी बैक्टीरिया है, इसको हम लोग मारेंगे। ऑपरेशन थिएटर में जाते हैं तो क्या देखने को मिलता है कि उन लोगों का बॉडी पार्ट्स को आसानी से क्या कर देते हैं, खोल देते हैं, और खोल करके ऑपरेशन करते हैं वहाँ पे। क्या वहाँ पे बैक्टीरियाज नहीं है? बहुत कम है। उसको इतना बार स्टरलाइज किया गया, इतना बार स्टरलाइज किया गया, इतना बार स्टरलाइज, बिल्कुल ना के बराबर समझ लीजिए। वहां पर उसके दीवार से लेकर के हर एक चीज पे पोछा लगता है, हर एक चीज को स्टरलाइज किया जाता है, वहां पर रखने वाले हर एक चीज को स्टरलाइज किया जाता है, चाहे वो कोई भी औजार हो, चाहे वो वहाँ कोई भी ड्रेस नहीं रखा जाता है, कोई भी आलतू फालतू चीज वहाँ नहीं रखी जाती है, सिर्फ काम की ही चीज वहाँ रखी जाती है। जो भी लाइट्स वगैरह रखा लगाया जाता है, ऐसा बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं किया जाता जिस पे डस्ट जा करके बैठ जाए। धूल बैठने वाली कोई भी चीज वहां पर नहीं होती है। जब धूल बैठने वाली कोई भी चीज नहीं होगी तो वहां पे कोई डस्ट बैठेगा ही नहीं, तो माइक्रो ऑर्गेनिज्म का ग्रोथ ही नहीं होगा। समझ में आ रहा है? तो वो सारी चीज यहाँ पर देखा जाता है। देखिए स्टेरिलाइजेशन लिखा हुआ है, एक्सलेंट यूज टू बी, देखिए वही सारी बातें लिखा हुआ है। सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट जो हॉस्पिटल में हम लोग इस्तेमाल करते हैं काटने चीरने फाड़ने के लिए, ये सारे चीज को स्टरलाइज करने के लिए हम लोग क्या इस्तेमाल करते हैं, स्टेरिलाइजेशन मेथड इस्तेमाल करते हैं। क्लियर है?
Yes sir.
समझ में आया? किसी को कोई डाउट? चलिए ठीक है, बहुत धन्यवाद। अब बताइए इसके बाद से और क्या आपको जो है पूछना है।